मद्यप्रदेश कॉंग्रेस कमिटी दुआरा निकाले जा रही जनाकरोश यात्रा आज दोफर में कसराओत पोशने पर मद्यप्रदेश के पूरो कर्शिमंती रहे सचीन यादो ने कारे करताओं के साथ मोटर साइकल दिली निकाल कर भविस्वागत किया प्रशिय उपज मंदी समीती प्रांगण में हुई आम सभा में कॉंग्रेस नेताओं ने शिवरा सरकार पर भिष्टाचार के आरोप लगाये उत्साथ से लबरेज कॉंग्रेस कारी करताओं ने जनाकरोश यात्रा में प्रदेश की भाजपर सरकार को उखार फैकने का संकल कि किया मद्धी प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमीटी के सचियू संजय दत्र ने जनाकरोश यात्रा के भवित स्वागत पर सचिन्यादों सहित कांग्रेस कारिकरताओं के प्रती धन्यवाद गया पित हते उनके प्रती आभार व्यक्ति किया संजेदत ने मीडिया से कहा कि निमान मालवा अंचल के 35 विदान सभा शेत्रों से निकलने वाली जनाकरों शियात्रा का सभी जग अभुत पूर्व स्वागत हुआ उन्होंने आरफ लगाया कि शिवराज सरकार ने मध्य प्रदेश को बद्धाल कर दिया है अब तो उनके कैंद्रिय नेतर तुने भी मान लिया है कि शिवराज सिह डुपती नईया है कस्तरावत से किल खान की रिपोर्ट देखें मध्य प्रदेश में जबदस महौल है और ये जन आकरोश यात्रा का जो सबसे बड़ा उद्धेश था कि जो जनता के मन में जो आकरोश बैठा हुआ है उसको एक मच देना उसको बहा निकालना ताकि सरकार तो किसी का नहीं सुन रही महिलाओं में सबसे ज़्यादा अत्यचार मध्य प्रदेश में हो रहे हैं पूरे देश में वो महिलाओं को किसी तरह से बात उंकी नहीं सुना चारी सबसे ज़्यादा बेरोजगार मद्य प्रदेश में बेरोजगारों को पिटाई हो रही है सबसे ज़्यादा सोशन पूरे देश में आदिवासियों का सबसे ज़्यादा मद्य प्रदेश में हो रहा है करने वाले खुद भाजपा के लोग है तो लगातार एक के बाद एक के बाद एक के बाद जो प्रतारित करा जा रहा है युवाओं को, महिलाओं को, बेरोजगारों को, दलित को, आदिवासी को, व्यापारियों को टाक्स इतना लगा रहे हैं, बिजली के बिल इतने आ रहे हैं जो सो सो रुपए आते थे आज पाच पाच हजार रुपए आ रहे हैं खिसानों को फसल बीमा के नाम पर ना बीमा दिया पूरी फसल खराब हो गई मुआफ़ा आज तक देखने के लिए कोई पटवारी नहीं आया कोई संत्री नहीं आया कोई मंत्री नहीं आया तेखी आठ्ट्रा साल तक सिर्फ महिलाओ का सोशन करा और महिंगाई से उनके पूरी जेबे खाली कर दी उनका पूरा बजट बिकार दिया अब दो महेने के लिए अगर ज़ार ज़ार रूपए देते तो एसान कर रहे हैं क्या, उनकी जवाबदारी हैं महिनाओ की सम्मान देने की, उनकी रक्षा करने का पर उसमें तो पुरी तरह से सरकार विफल हो गई है आप जिस तरीके से एक आदिवाशी नेता हो करके जिस तरीके से मद्यप्रदेश में आदिवाशी दलीतों पर अत्याचार हो रहे हैं इसे क्या मांते हो देखे इते जादा बुरिष्थी थी आदिवास्यों की कभी नहीं थी ना ही दलेत्यों की थी ना कमजोर वर्गों की थी जिस तरह से बीजेपी के लोग ही शोशन करता हैं तो सरकार रक्षा कैसे करेगी और एक ही तरीका है बचाने का सारे वर्गों को कि बीजेपी को मध्यप्रदेश से हटाना होगा देखे कोंगरेस स्टाटेजी से चलती है ये जो काम कर रहे हड़बाहाट में कर रहे है और हम पूरी स्टाटेजी कर रहे है जैसे यात्रसमाप्त होगी सारे लिस्टे जारी हो जाएगे प्रदेश कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता पुर्व केंद्रिय मंत्री और प्रदेश कॉंग्रेस के चुनाव प्रचार समिती के प्रमुक आधर्निय कांतिलाल भुरियाजी के नेत्रितु में ये यात्रा खर्गोन से शुरू हुई और खर्गोन से शुरू होते हुए हम मालवा और निमाड के करीबन 35 विधान सवा शेत्रों को कवर कर रहे हैं अब बढ़वा करके हम कल खंड़वा करेंगे फिर देवास में प्रवेश करेंगे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत ही अभूत पूर्वक्त जो है प्रतिसाद रिस्पॉंस पब्लिक से मिल रहा है अब इस तरीके से महौल बन रहा है कि जैसे ये चुनाओ अब आम जनता वर्सिस भारतिया जनता पार्टी हो गया है क्योंकि हमारे आदर्निय नेता राहूल गांदी जी खरगे जी सोनिया जी प्रियंका जी कमलनाच जी कि सबी ये चुनाओ जनता से जुड़े हुए प्रशनों पे लड़ रहे हैं पिछले 18 साल में जो बदहाल भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है उसके बारे में जनता ने तो अपना मन बना लिया है लेकिन जो सिगनल मिल रहा है वो सिगनल ये सपस्ट संदेशा दे रहा है कि भारतिय जनता पार्टी के केंद्रिय नेत्रितों ने भी ये तै कर लिया है कि शिवराच चवान जी डूपती नहीं है और ये अब जो एक्सपरिमेंट उन्होंने पश्चिम बंगाल में किया था कि अपने केंद्रिय मंत्री अपने सांसत उनको चुनाओं में उतारा और वो सारे चुनाओं पश्चिम बंगाल में हार गए वो इतिहास यहां रिपीट होने जा रहा है और स्पष्ट रूप से जिस तरीके से मोदी जी, अमिच्छा जी इधर आके चुनाओं का प्रबंदन कर रहे है तो लोगों के मन में ये सवाल पहला खड़ा हो रहा है कि जब उनका ही उनके राज्य नेत्रित्यू पे विश्वास नहीं रहा है तो अब हम उस पे विश्वास करके क्या करेंगा और आम आदमी से जुड़े जो प्रश्चन है चाहे महंगाई का प्रश्ट चाहे बेरोजगारी का प्रश्ट चाहे प्रश्टाचार का प्रश्ट वो मूल भूत प्रश्टों पे ये चुनाव लड़ा जा रहा है भारतिय जंतापरटी का नेत्रितु इन मुद्दों से ध्यान बटाने का कितना भी प्रयास करे वो इसमें स लोगों का उत्सा आपने देखा, लोगों का पार्टिसिपेशन देखा, हमने प्रवेश किया, रैली हुई, इसी तरीके से सभी विदानसभा शेतरों में रैली हो रही है, विशेश करके सभी वर्गों के लोग, चाहे हमारे किसान हो, चाहे हमारे युवासाति हो, चाहे हमार बैने हो सबी और पूरे तरीके से हर वर का प्रतिनितु मेरे संग प्रदेश युग कॉंगरेस की अध्यक्ष भाई विक्रान जी हैं बहुत ही प्रभावी धंग से हर विदान सभाशेत्र में ये बात रख रहे हैं बैन विबा जी हैं महिला कॉंगरेस से सम्मंदित सारे चंजी आए आज जो है अभी अगली सवा में आदर्निय भुरिया जी रहेंगे तो पूरे तरीके से मैं बता सकता हूं कि यह यातरा जो है इसको जनता ने अपने सर आखों पे ले लिया है और पूरे तरीके से आक्रोश की भावना कॉंग्रेस इस यातरा से परकट करते हुए जनता का अशिरवाद पा रही है पूरी तरीके से जैसा मैंने बताया है कि जन आक्रोश यातरा ये जनता के मन की बात प्रतिविंब कर रही है जनता के दिल में जो तरासदी है जो पिछले 18 साल में जन विरोधी नितियों के माध्यम से बारतिय जनता पार्टी ने जनता का शोशन किया है ये उसको प्रकट कर रही है इसलिए ये जनता की यातरा बन गई है और किस बात की जन आशिरवाद यातरा 15,000,000 खाते में नहीं दिये यह इतने व्यापम जैसे इतने घुटाले किये हैं कि पूरे देश में जम्त्याप्रदेश का नाम खराब हो गया ऊसका चांए लगता है यह सवाल जनता पूछ रहे क्या लगता है कोज़ो दो जारचोबिस लिगना पूरे देश में इंडिया का गडबंदन है आप इस बात से एसास कर लिजिए के इंडिया अलायंस के नाम से ही मोधी जी डर गए और उन्होंने देश का नाम बदलने की जो सगुफा छोड़ा तरह तरह की दिशा भूल करने की बात की लेकिन ये जो शडियंतर भारतिय जंता पार्टी का रहता है कि मुख्य जंता से जुड़ूए मुद्दों पे चर्चा नहीं करते वो इस बार बिलकुल नहीं चलेगा जंता नहीं ये तैय कर लिया देखिए मैं इतना ही बोलना चाहता हूं कि जिस पार्टी ने पेटी बड़ाओ बेटी पड़ाओ का नारा दिया उसके हालात ऐसे ऊगए कि पूरे देश का चितरा आप देखें तो जाधा तर महिलाओं का शोषन भारतिय जंता estar party के नेता करते पाए गए चाहे उत्राखंड का कांड ले लो चाहे हर्याना का कांड ले लो चाहे राजिस्तान का कांड ले लो तो अब यह हालत हो गया है कि घर के बुझूर कहते हैं भारतिय जंता पार्टी से बेटियों को बचाओ इस मुद्दे पे इस मुद्दे पे हमारे नेता आधर निये बुरिया जी ने विकरांद भाई ने किस तरीके से आधिवासियों के उपर अन्याय कर रही है विस्तार में कहा है उन सारी बातों का मैं अनुमुदन करता हूँ जी बहुत बद्ध है कि बाताओ भेड़ों कि क्या कारण है कि आज पाहिदी वह को पूरे मंदबरेश में जन आकरोश यातरा का आविजद करना पड़ा हुआ कि क्या कारण है कि इस मंदबरेश के जंदाने अजिए कि अचारा साल का नंबर समय में है कि बाध मंदबर पार्टी के लोगों को दिया भात मंदबर पार्टी की सरकाल को लिया लेकिन इन अठारा सालों में इस मदब्रेश की सरकार मदब्रेश की जंदा हो अगर कुछ मिला तो सिर्फ भोका मिला सिर्फ जुम्ले मिले बड़े-बड़े नारे और साले अठारा सालों में इस प्रदेश को कहीं से और दे जाए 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 हमको मिला क्या हमको मिला एक ऐसा मदब्रेश जो महिलाव के अट्यातार के मादले में देश की नमबर मैं हो है अधियर बड़ी दुखी बात वाथ आए कि आज हमें इस प्रदेश में रहते हैं जहां के हमानी मता बहने बश्यक्त है कि अमेंगे स्माज के साथ लगा डर इवांदिन्दा पार्टी के नेता और पार्टा उनकों पर जुन आने का काम करते हैं कि अधार के लिए नौ देश में आधे रहरें जहां पर बुड़ादी नौजवालों की पहटाश जुआपन गौटाले के नाम से इस नाम से होती है यहां पर पत्रों के जिलेत हैं सब्सक्राइब कि अध्यम पर देश में पर विए हैं प्झी खने देश में पर मतर रहतों कि कैसा पर अचारा सालभी अध्या के वाग्यां परूप भीमक्तियों कोई ना कोई ख़ंठाला होता है कभि सिव्धाबंग होता है जब फिर्वर्या चिक्षा मंचा की फटी मोटादा होता है कभी जबागे खानी होता है आज वक्त है हम सब साथी जुट करके जंदा के बीश पेटा करके इस निकम्पी और नाकारा सरकार को भाड़ बेखने का चंकल बादों ने साथ के हम सब देखे एक बचन हम ले एक बचन हमने कि इस एकम्पी सरकार को इस नकारा सरकार को हम सब साथी बिल करके उठाने का चाहिए आज जहां जा मजब्रेश नाकरों स्यात्रा निकल रही है भारी समर कर हमारी स्यात्रा को मिल रहा है और दूसरी और बादन्ता पार्टेश जन आशरवाद जयात्रा निकल रही है आप सब को मालू है कि किस प्रकार का आशरवाद उसको को मिल रहा है ये पूरे मदब्रेश से ज़ता जानती है वी मत भी घठना हो, क्याए और भी घठना है, हमको देखने को मिली है, तो ये कही न कहीं एक संकेत है, परवतन का, ये संकेत बद्लाबा आपा, जनता जाकु की है, जनता ने ताय कल लिया है, मन बना लिया है, कि आने वाला समय है, प्रगाल से अब इपिछले दिनों आधी संजेरी थी, अब इपिछले दिनों जो वर्षा हुए हुए, जो आती वर्षा हुए हुए, वह आती वर्षा, प्राकृति कापता नहीं, ये माने प्रचुत आता थी, ये साशन की कुछ आशन की वारा रचित आता थी, ये सरकार की वारा रचित आता थी, दो लोगों को खुछ करने के लिए, लागों लोगों को बेघर करने का काम इस सरकार में किया, दो लोगों को खुछ करने के लिए, हजारा लोगों की जान देने का काम इस सरकार में किया, जिसने अपने जनम जन मनाने के लिए चर्दा सरोवर के गेट को बंद कर दिया और उपर अपनी वावाई रूंटने के लिए उंकारेशर ने एक आयोजित करने के लिए आठ दिन तक तक उंकारेशर बांद के गेटों को बंद किया गया और जब कारे कम समाप हुआ तो अचानक उंकारे सर्भान के पूरे गेग उने गए उसके आरण ये तभाई की उंकारे सुर्च लिए करके सर्दार सरूर तक की तभाई हमें की देखने हुए हमने और हमारे साथियों ने एक एक घर हमें गए जो बार प्रवाई थे जो बार पीड़ी थे उनके दुप को हमने लेखा उसको महथूश दिया किस प्रकार से अपने इत्ताना साही के कारण लोगों के घर में आज एक अन्न खाने करें लोगों की वर्सों की जो मैंने कि जो कमाई वह कमाई एक ही जड़के में इस सरकार ने उनके हातों से चीन लिया करें इसके पून जिम्हें है यहां की जनका जाद कर चाहिए आप जाकर कि प्रभाविक लोगों के पिडिद लोगों के उनकी धुक दर्भ आप तुमिएगा वह आपको पूरी घड़ना करत बताएंगे वह आपको बताएंगे कि क्षर करें के ताफीय का मंझर पूरे और इंग किस प्रकार से उसको मिर्वित करने का काम की लागा कि Hm हम क अου मैंने अपने इतने सालों की छानवाश युन धीवन मेंarto परिदने यो IoTसाश्यम सरकार उनके साथ-नकमा ने 不issements पूराइनना उनके बीद में ठापने को पाइच एक पूराइनना उन्हें सूट ले ने नहीं के आँगा है और आज भी हमारे लोग को दाशन की मदद थी रस्ता दें पर देंगे रहा देंगे आज पूरे चेट उन्हें हजावे एक अगर मेरे जो अंदर आता है उन्हें अंदर आता हूं कि फस्य वर्वाद हो गई है जो कोड़ हो गई है कि कि आज जिनांदा किसां के खेट का सर्वे कैसे हो उस दुशा में कोई जल तक करना तो दूर की बात है उनके खेट को पहुचना तो दूर की बात है यह से लिकम्ही सरकार में पर्शाशन आज तक धरित करने का काम अधियों कि कौन हमारे हिकों की रख्षा करने का गाम करता है कौन हमारे योड़ना चलाता है यह फर्क हमको सब्सक्राइब यह फर्क हम दो जन्दा के भी कि बताना पड़ा एक तरफ वो पाटी है जो हमेशा गाव वरी मत्रूर की बात करती है और एक तरफ वो है जो बड़े-बड़े धन्ना से तो उप्जयों की बात सब्सक्राइब कि आप सब्सक्राइब पूर्जवाट से अधियुके अश्युके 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 आश्युके अश्यूरवाट से देशी सब्सक्राइब किसान कर्दमाभी की जोटना को लागों परसे का जिन्मा फुट सौजवान के आप लोगों सब्सक्राइब और हमके अल्पमे में उसे इतिहाती की जोटना को धनाता सुर्तार नेड़ा काम किया जहां करमत्र देश में 27 लाग प्रसानों के 11,600 करोण के रुपे का गर्माभी को लेका काम के लिए एक तरफ हमारी सब्सक्राब और एक तरफ जो अभी एक तरफ हमारी सब्सक्राइब हैं दो हजार चोदा से लेकर के अभी ना लगबाद 14 करोड 56 लाग करोड पे जो है कर्ष बड़े बड़े घुना सेखों का इस सरकार में लाग करोड़ 14 लाग 56 करोड़ पर शितनी बड़ी जो रशी है जो हमारे आपकी मैनत की पसीजिनी की कमाई है जंटा की कमाई है कौन बड़े बड़े उत्यों पत्यों का मांग कर देगा अभी विश्ले दिनों इन्हीं के वाद्यंता पाटी के एक राजिवा के सदच से हैं जो जी दीवी के मालिक है सुवाज चट्रा है उसके इनके पांच अज्जार रोड़ रुपे का रण मांग करने का दास है जब गरीव जीने योड़ना चलाने की बात होती है जब किसान के लिए योड़ना कराने की बात होती है तो यह सरकार के पास मजनों का मजनों को जाता है ता मैं कि एक हीठके में आपने विजयोग पती जोस्तों के तश्माप करने में यह उन्हें रस्ता की देखते आप कि उसात्यों के बहुत सारी चर्चा होसे अब है इसमें सर्वे की बात है यह बलतर निकटी दअन्युग है मौर्दा बिलना तो दूर की बात है, रुमाईंदे, सरकारी रुमाईंदे, ये तो तब लिए पॉस्क्राइब करें, और अब हमारी सरकार हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें